हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Jyoti ki veg rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी व्रत में बनाए जाने वाले फलहार की रेसिपी शेयर करूंगी। यकीन मानिए, ये आज की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। व्रत में हम बहुत ही ज़्यादा कुछ बनाने के मूड में नहीं रहते, तो उस टाइम पे आप ये ज़रूर बनाइएगा। यकीन मानिए, बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगा और ये आपके घर में आपको और सबको बहुत ही पसंद आएगा। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई ऐसी टेस्टी वीडियो लाऊं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो आइए फिर आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने एक पैन चढ़ाया है गर्म होने के लिए। अब इसमें मैं एक चम्मच घी डालूंगी। व्रत में हम अधिकतर घी का ही यूज़ करते हैं। अब इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा और एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालूंगी। इन सबको थोड़ा सा भून लेंगे। अब इसमें मैं यहाँ पर उबले हुए आलू डालूंगी। यहाँ पर मैंने इसे पहले से कट कर कर रखे हैं। आप चाहें तो इसे हाथों से थोड़ा सा मैश भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चाकू से इसे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे मीडियम आंच पर या फिर कम आंच पर, तेज़ आंच में नहीं भूनेंगे। इसका कलर पूरा अच्छे से ब्राउन हो जाएगा और ये थोड़े से कुरकुरे हो जाएंगे। उस टाइम तक हम इसे भूनेंगे। अब यहाँ पर मैं यहाँ पर मेरा मतलब है अब मैं यहाँ पर आधे छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालूंगी, आधा छोटा चम्मच सेंधा नमक, ये व्रत में खाए जाने वाला नमक है। इन दोनों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप व्रत में भी सेंधा नमक नहीं खाते हैं तो आप इसे बिना नमक के भी बना सकते हैं। ये वैसे भी बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो यहाँ पर ये देखिए हमारे आलू का कलर थोड़ा सा चेंज होना स्टार्ट हो गया है इस तरीके से। तो यहाँ पर मैंने आलू को 10 मिनट तक अच्छे से इसी तरीके से भून लिया है। गैस ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी बहुत ही टेस्टी दही लिया है। ये घर में जमाया हुआ दही है। ये देखिए बहुत ही टेस्टी दिख रहा है देखने में ही। तो इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी का कुछ भी यूज़ नहीं करना है। अब यहाँ पर मैं एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डालूंगी। तो यहाँ पर मैंने जीरा को पहले तवे पर भून लिया था, उसके बाद इसको पाउडर बना लिया है। इसमें आधा छोटा चम्मच वापस से सेंधा नमक डालेंगे। नमक का ध्यान रखेंगे क्योंकि हमने आलू में भी थोड़ा डाला है और यहाँ दही में भी डाल रहे हैं, तो इसलिए नमक को ध्यान में रखकर डालेंगे ताकि हमारा नमक अधिक ना हो। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल मीठा दही यूज़ किया है, खट्टा दही नहीं लिया है। आपको जिस तरीके का दही पसंद हो आप उस तरीके का दही ले लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। हमारा जीरा और नमक अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब यहाँ पर मैंने जो आलू को भून के रखा है उसे इसमें डालूंगी। तो यहाँ पर आलू का साइज़ जिस साइज़ का आप चाहें उस साइज़ का रखिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ पर ये सारे आलू को इसमें डाल देंगे। जितना आलू आप बनाने वाले हैं, जितने लोगों के लिए, उस हिसाब से आप दही ले लीजिएगा। यहाँ पर मैंने पाँच छः आलू लिए थे, उसके लिए यहाँ पर एक कटोरी गाढ़ी दही ली है। तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए हमारे आलू और दही की बहुत ही टेस्टी और सिंपल रेसिपी बनकर तैयार होने वाली है। आपको आज की रेसिपी बनाने में और खाने में दोनों में सचमुच बहुत ही मज़ा आने वाला है। इस व्रत में आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब इसे हम थोड़ा सा और टेस्टी बनाने वाले हैं। तो इसे मैं दूसरे कटोरे में निकाल लूँगी। आप चाहें तो इसी कटोरे में आप इसे गार्निश कर सकते हैं, जिस भी बर्तन में आपने ये dahi aloo की रेसिपी तैयार की है। तो यहाँ पर मैंने दूसरा कटोरा लिया है, उसमें पहले मैं यहाँ पर आलू दही को इसमें निकाल लूँगी। ये देखिए दिख रहा है ना कितना यम्मी। तो आपने देखा इसे बनाने में भी बहुत ही कम टाइम लगा और बहुत ही कम मेहनत। तो यहाँ पर मैं ऊपर से इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालूँगी, भुना हुआ जीरा पाउडर है ये। तो यहाँ पर इसे थोड़ा सा ऊपर से इस तरीके से डाल देंगे। अब इसके बाद ऊपर से मैं यहाँ पर बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती डालने वाली हूँ थोड़ा सा। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है इस टाइम में बारीक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमारे dahi aloo की बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार है, जो आपको खाने में बहुत ही यम्मी लगने वाला है। तो आज की रेसिपी कंप्लीट होती है। ऐसे ही टेस्टी और सिंपल वीडियो के लिए मेरे चैनल पर बने रहिएगा। मैं इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी। तो आज की वीडियो पसंद आने पे लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी टेस्टी वीडियो में। तब तक के लिए thank you.